Good afternoon and welcome everyone. 14th April के important news articles the Hindu में जो UPSC सिविल सर्विसेज एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उनको डिस्कस करेंगे। तो आज के डीएनए में जो इलेक्शन कमीशन का क्राइटेरिया है to recognise state political parties, state political parties कैसे रिकॉग्नाइज करी जाती है उसको स्टडी करने जा रहे हैं हम। और इसी के साथ साथ बताना चाहूँगा, those of you who are preparing for prelims 2023, we have come up with prelims revision program जिसमें important topics of every subject are being covered as a free initiative on JV's YouTube channel. जिन लोगों को नहीं पता या आपके कोई दोस्त हैं जो इस बार अपेयर हो रहे हैं उनको भी आप बताइएगा जरूर। Then all India mock test, so we have organise this initiative on our website जो कि 20 अप्रैल को होने जा रहा है। 20 अप्रैल को रात को 9 बजे पहला ऑल इंडिया मॉक टेस्ट होगा। कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट रहेगा ये। This can be comprehensive test 1, this would be comprehensive test 1। इसके बाद 4 ऐसे टेस्ट और होंगे to enable you to holistically evaluate yourself, right. हर हफ्ते के इंटरवल पे एक ये मॉक टेस्ट रहेगा, तो इसको आप, अ, यू नो चेकआउट कर सकते हैं, इसके लिए एनरोल कर सकते हैं at just 1 rupee by visiting our website jatin verma dot O R G. Now mains answer writing guidance program के लिए भी कुछ कुछ चीज़ें हम JVs IAS पे कर रहे हैं, जैसे कि डेली आंसर राइटिंग प्रोग्राम। इसमें, अ, वोकेबलरी, सब्जेक्ट ओरिएंटेशन, सब्जेक्ट के लिए क्या-क्या पढ़ना है, ये सारे वीडियोस मैं लेके आऊँगा बहुत जल्द। अ, तो इसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हैं। This is going to start from fifteenth of April, यानी कि कल से। सो जो लोग इसके बारे में विलिंग है, कुछ उनका इंटरेस्ट है, तो आप हमारी हेल्पलाइन पे कॉल करके you can get a bit of more information. Coming to this, ये है हमारे आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल। बीबीसी इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज वायलेशन के चलते एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को आज हम समझेंगे। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट किस तरह से काम करता है, क्या काम रहता है उसका। This is what we are going to study. Now editorials, कल के भी कुछ एडिटोरियल्स मैंने आज इनकॉर्पोरेट करें, उनको भी स्टडी करेंगे। So deciphering the, deciphering the campaign financing in Karnataka, ये थोड़ा सा पॉलिटिकल ओवरटोन्स हैं लेकिन फिर भी इसको समझ लेंगे। रेगुलेटरी सिस्टम, हम एआई की एज में हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एज में हैं, लेकिन क्या हमारे regulatory systems are enabled accordingly? तो this is one of the articles. Unity in diversity, ये भी थोड़ा सा पॉलिटिकल ओवरटोन्स है इसका। और ये यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट वाला आर्टिकल हम आज देखने जा रहे हैं हिंदू से, न्यूज़पेपर से। Now this is the motivational quote, success comes from taking the initiative and following it up, persisting. What simple actions could you, uh, take today to produce a new momentum towards success? यानी कि persistence is the key here. अगर आप सोचो कि आप स्टैग्नेट हो जाओगे, uh, सक्सेस आ जाएगा, एक दिन सुबह उठोगे और एकदम से आपकी सक्सेस आके कदम चूमने लगेगी, ऐसा नहीं होगा, right. Persistence, perseverance is the key. अगर थोड़ा सा स्लम्बर, थोड़ी सी रूटीन में थोड़ी आलस आ रही है तो उठो, जागो, दौड़ना शुरू करो। जो कॉन्क्रीट स्टेप्स, बेबी स्टेप्स भी अगर ले सकते हो, if you can start walking towards your goal, aim, objective for the day, then that is the right way to get success, right.
a new momentum. कैसे मोमेंटम क्रिएट करना है? आज से, पिछले तीन महीने से नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, आज एक रेजोल्यूशन लो कि आज से पढ़ना शुरू करोगे। एक घंटा गाने सुन रहे हो, जो कर रहे हो, ये टाइम तय कर लो, दो बजे से या चार बजे से पढ़ूंगा, और फिर आगे की रूटीन ऐसे ही मोमेंटम अपना मेंटेन करो, राइट। कभी कभी ऐसा होता है कि we are all human beings, पिछले पंद्रह दिन से नहीं पढ़ रहे हो, कभी कुछ गेम खेल रहे हो या फिर डिप्रेशन में चले जाते हैं कि तैयारी स्लो चल रही है, लेकिन जागना, उठना और भागना, यही सक्सेस का रास्ता है। Now coming here, goods export grew six percent, imports, goods export जो है छः परसेंट बढ़ रहा है, मर्केंडाइज एक्सपोर्ट जिसे बोलते हैं, इंपोर्ट सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ रहा है, राइट। तो इस फिनोमिना को भी थोड़ा सा समझेंगे, क्या पॉजिटिव रीजंस हैं और क्या नेगेटिव रीजंस हैं जिसकी वजह से गुड्स एक्सपोर्ट बढ़ रहा है और कम बढ़ रहा है या ज़्यादा बढ़ रहा है। बीबीसी इंडिया ने प्राइम मिनिस्टर मोदी के गुजरात रॉयट्स के ऊपर India the Modi India the Modi question नाम से एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी। उस डॉक्यूमेंट्री को टेक डाउन करवा दिया भारत सरकार ने, राइट। अब उसके बाद बीबीसी के ऑफिसेज के ऊपर जो है फॉरेन एक्सचेंज वायलेशंस का मुकदमा और ये सब, मतलब it has invited a lot of problems for itself. क्या ज़रूरत थी ऐसी डॉक्यूमेंट्री बनाने की? नाउ सो इसके चलते हम फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट को स्टडी करेंगे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं फटाफट से। JVIS टेन नाम के टेलीग्राम चैनल से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लोगे। For taking down the notes, the factual part के जो आपको नोट्स बनाने हैं उसमें पीडीएफ का एक जो रोल रहता है वो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। नाउ <clears throat> ये तो हो गया इसका फैक्चुअल पार्ट, लेकिन हम ये आज समझेंगे कि एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट जो है, enforcement directorate foreign exchange management act के अंडर बनाया गया है, राइट, या उसकी जो पावर्स हैं फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के अंडर मिलती हैं। फेमा जो है पहले फेरा हुआ करता था, राइट। सोशलिस्ट एरा में जब इंदिरा गांधी का एरा था, सोशलिज्म हम काफ़ी बढ़ चढ़ के प्रीच करते थे, सोशलिस्टिक फिलोसफी थी इंडिया की, तब फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन था। लेकिन फैसिलिटेटरी रेजिम जब 1991 के रिफॉर्म्स के बाद आया तो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट अप्रोच हो गई है हमारी, यानी कि उतना ज़्यादा हम फॉरेन एक्सचेंज को फ्राउन अपॉन नहीं करते, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस या एफडीआई लिमिट्स को रिलैक्स किया जा रहा है, तो उसी अप्रोच से फेमा जो है लाया गया था 1999 में to replace the earlier foreign exchange regulation act. <clears throat> Now, FEMA's head office is known as Enforcement Directorate. Primary objective is to help facilitate external trade and payments in India. To help facilitate external trade और पेमेंट्स को फैसिलिटेट करना। और ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इसके? To help orderly development and maintenance of foreign exchange market in India, to facilitate transactions involving a foreign exchange or foreign security and payments from outside the country to India only through an authorized person. Authorized agents जो हैं, यानी कि जो बैंक्स रहते हैं जिनको फॉरेन एक्सचेंज, जो बैंक्स की एसबीआई की, एचडीएफसी की जो ब्रांचेस को परमिट किया गया है फॉरेन एक्सचेंज में डील करने के लिए, ओनली उनको ही ऑथराइज्ड पर्सन कहा जाएगा फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट में।
आरबीआई ये लाइसेंस देता है कि कौन-कौन सी बैंक्स की ब्रांचेस जो हैं उनको फॉरेन एक्सचेंज में डील करने की परमिशन है। Now, applicability of FEMA, it is applicable to all parts of India. It is also equally applicable to the offices and agencies located outside India. But those agencies which are managed or owned by Indian citizens. ठीक है, FEMA is applicable to the following entities. NRIs के ऊपर ही एप्लीकेबल होता है। कोई ओवरसीज कंपनी है जो 60% ओन्ड है और 60% या 60% से ज़्यादा ओन्ड है by a non resident Indian, उनके ऊपर भी ये अप्लाई होगा। देखो, फॉर फेमा का बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है? फेमा का बेसिक ऑब्जेक्टिव है कि डॉलर्स या ये जो यूरो, येन, पाउंड स्टर्लिंग, ये जो है इसमें काला धन या ये जो फॉरेक्स है इसका कोई इलिसिट या इल इसका एक्सचेंजेस ना हो, राइट, गलत गोरख धंधे ना चल रहे हो फॉरेन एक्सचेंज के नाम पे, इस, ये जो स्मगलिंग और ये सारा कुछ है इनको कंट्रोल करना। और किसी व्यक्ति की यदि कोई एसोसिएट ब्रांच या सब्सिडियरी कंपनी है आउटसाइड इंडिया तो फेमा उन पे भी अप्लाई होता है। Clear? Now exports of any goods and services from India, imports of goods and services to India, banking, financial and insurance services provided, banking, financial and insurance services provided outside India. So FEMA is applicable on all such transactions, cross-border sale, purchase and exchange of any kind. क्योंकि एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, फेमा आर्टिकल, फेमा का जो एक्ट है वो भी न्यूज़ में है, तो इसके बारे में ये इन्फॉर्मेशन गैदर करना आपके लिए फ़ायदे का सौदा रहेगा Prelims का जहाँ तक क्वेश्चन आता है। Clear? So this is the case. Now <clears throat> कौन कौन सी लॉज हैं जो आईटी डिपार्टमेंट के पास, इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के पास ये पावर्स देती हैं? सेक्शन 133 ए ऑफ इनकम टैक्स एक्ट 1961, ठीक है, तो एक्ट में अमेंडमेंट लाया गया था 1964 में to give the jurisdiction authorised officers जो हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को के उनको जुरिस्डिक्शन दिया गया कि आप किसी भी बिजनेस, प्रोफेशन, कोई ऑफिस, चैरिटेबल एक्टिविटी जहां पे डॉलर फॉरेन एक्सचेंज का लेन देन हो रहा है, you can inspect that office for the books of accounts और अदर डॉक्यूमेंट्स। और इम्पाउंड करने की, यानी कि किसी भी प्रॉपर्टी को सीज करना, किसी भी प्रॉपर्टी को अपनी, अ, गिरफ्त में लेना या उस प्रॉपर्टी को जो है इम्पाउंड करना, उसके राइट्स दिए गए फाइनेंस एक्ट 2002। जो बजट का एक्ट होता है ना, फाइनेंस एक्ट, बजट के दो पहलू होते हैं, finance act and appropriation act. तो कई कई बार सरकार फाइनेंस एक्ट में अमेंडमेंट्स करके भी ऐसी रेगुलेटरी बॉडीज़ को, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट जैसी बॉडीज़ को पावर देती है। So what is the difference between search and seizure? Search and seizure. Seizure एक ब्रॉडर टर्म है, ठीक है, सर्च एंड सर्वे की बात कर रहे हैं यहाँ पे पहले तो।
सर्च एंड सर्वे, सर्च होता है कि खदेड़ना, मतलब समझ लो कि जांच पड़ताल करना, घुस के फाइल्स वगैरह निकाल के खंगाल के देखना, मोर सीरियस, ठीक है, प्रोसीडिंग देन अ सर्वे। तो it is a more serious proceeding. और सर्वे क्या रहता है? It can only be conducted within the limits of area assigned to the officer और at any place occupied by a person under the officer's jurisdiction. यानी कि अगर आईटी का कोई ऑफिसर है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का ऑफिसर है, उसको एक अपनी जोन दी जाती है, एक एरिया दिया जाता है। उस एरिया में यदि किसी व्यक्ति पे कुछ आरोप है, एलिगेशंस हैं कि यहाँ काला धन या फॉरेन एक्सचेंज कुछ ऐसा, अ, फिरोख्त हो रही है, तो उस एरिया में ही वो पर्सन सर, जो सर्वे कर सकता है, राइट। सर्च जो है एनीवेयर इन इंडिया, जब कोई सर्च होती है तो आप देखते हो तेरह जगह, तेरह ठिकानों पे छापेमारी हो रही है, पंद्रह ठिकानों पे छापेमारी हो रही है, तो वो सर्च में आता है। Surveys are conducted only during the working hours, लेकिन सर्च जो है रात में बारह बजे छापे पड़ गए, राइट। जैसे पिछले दिनों कुछ मेहुल चौकसी वगैरह के ठिकानों पे या जिन्होंने शारदा स्कैम में जिनका नाम उठ के आ रहा है, उनके सभी ठिकानों पे सर्च किया जाता है, राइट। सर्वे थोड़ा सा नैरो टर्म है। सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटका सरकार को फटकार लगाई है कि आपने ओबीसी कोटा फॉर मुस्लिम्स को कैसे जो है कन्वर्ट कर दिया जनरल कोटा में, जनरल कोटा फॉर ईडब्ल्यूएस में। देखो ओबीसीज अभी तक कर्नाटका में ये अंडरस्टैंडिंग थी, चुनाव से पहले की अंडरस्टैंडिंग, इस फेरबदल से पहले की अंडरस्टैंडिंग ये थी कि मुस्लिम्स ओबीसी कैटेगरी में आते हैं, ठीक, यानी कि कास्ट बेसिस पे मुस्लिम्स को अदर बैकवर्ड क्लासेस का दर्जा मिला हुआ था। लेकिन सौ साल पुरानी इस अंडरस्टैंडिंग को कर्नाटका सरकार ने अब चेंज कर दिया है। अब क्या किया गया है, मुस्लिम्स को फोर परसेंट कोटा दिया गया है, लेकिन उनको उनका जो कोटा पूल है वो हटाकर चेंज करके कौन सा कोटा कर दिया, economically weaker section of general category. तो अब मुस्लिम्स का ये कहना है, वहाँ पे थोड़ा आक्रोश भी है कम्युनिटी में कि कैसे हमें बैकवर्ड कम्युनिटी से निकाल के educationally backward community, you know socially and educational backward community under OBC से निकाल के ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में डाल दिया है। यानी कि मुस्लिम्स का जो बैकवर्डनेस का रिकग्निशन था उसको नेगेट कर रहा है कर्नाटका सरकार का ये रूल, ठीक है। उनको जनरल कैटेगरी के इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में रख दिया गया है। यानी कि कल को अगर ये सवाल उठेगा कि क्या मुस्लिम्स ओबीसी कैटेगरी में आते हैं, तो ये माना जाएगा कि नहीं, मुस्लिम्स उच्च तबके के हैं, मुस्लिम जो है थोड़ा रिलेटिवली प्रॉस्पेरस हैं और वो caste wise other backward classes की श्रेणी में नहीं आते। इससे कल को मुस्लिम्स को रिजर्वेशन की इस पॉलिसी में और ज़्यादा नुकसान हो सकता है, जहां तक रिजर्वेशन के बेनिफिट्स लेने की बात है। क्लियर।
क्योंकि आप सभी जानते हो ईडब्ल्यूएस के लिए जो क्राइटेरिया है वो सिर्फ दस परसेंट है और वो तभी तक है जब तक कोई इनकम सीलिंग एट लाख रुपीस से इंक्रीज नहीं हो जाती। लेकिन ओबीसी वाले में क्या है, जब तक कोई कास्ट बैकवर्ड है तब तक वो उसमें रहेगी। हाँ, इनकम सीलिंग दोनों की मोर और लेस सेम क्राइटेरिया है इनकम सीलिंग का, right. Communities in category one are treated on par with scheduled caste, लेकिन अब मुस्लिम्स को उनसे निकाल के जो है ईडब्ल्यूएस में डाल दिया गया है। तो ये इस वजह से कर्नाटका सरकार के खिलाफ जो है आक्रोश है कि Karnataka never had religion based reservation, Muslims have not been categorized as backward class on the basis of their religion but on the basis of their backwardness, right. अब मुस्लिम्स को ईडब्ल्यूएस क्राइटेरिया में जो रखा गया है वो रिलीजन के आधार पे रखा गया है। अब सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटका सरकार के इस आदेश को, इस ऑर्डर को आड़े हाथों लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि ये फैलेशियस एजम्पशंस पे, फॉल्स एजम्पशंस पे आपने उनको रखा है। और ये जो चार परसेंट कोटा है ना, लिंगायत्स को और वोकालिगा जो कम्युनिटी है, कास्ट है, वोकलिगा और लिंगायत कम्युनिटी को दिया गया है, ठीक है। मुस्लिम से लेके जो ओबीसी का कोटा चार परसेंट है वो इनमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया और मुस्लिम्स को और मुस्लिम्स को जो है इसमें रख दिया गया है, राइट, ईडब्ल्यूएस में। सो दिस इज समथिंग जो मुस्लिम्स को भी एक्सेप्टेबल नहीं है। काफ़ी लोगों का ये क्लेम करना है, काफ़ी लोगों का ये कहना है कि कर्नाटका सरकार ने डिसीजन जो लिया है वो अनसाइंटिफिक वे में लिया है और कोई इसका बेसिस नहीं है आइडेंटिफाई करने का whether a large section of Muslims have moved out of backwardness. ये इस पे क्वेश्चन मार्क यहाँ पे उठ रहा है, right. Now reports of Naganagouda committee, LG, ये जो कर्नाटका सरकार की अपनी कमेटीज़ हैं उन्होंने भी मुस्लिम्स को बैकवर्ड क्लासेस में ही अब तक कंसिडर किया हुआ था। क्लियर? ये सब देखो चुनावी माहौल है तो रिजर्वेशन वगैरह से लोगों को बरगलाया जाता है, रिजर्वेशन से लोगों को फ्लीस करने की, ल्योर करने की कोशिश की जाती है कि आप हमें वोट दो। तो इस बार ये जो अपीजमेंट है ये लिंगायत कम्युनिटी और वोकलिगा कम्युनिटी के वोट्स को गार्नर करने के लिए कोशिश करी जा रही है कि इनके वोट्स मिल जाएं और उनके ना मिलें, मुस्लिम्स के भले ही ना मिलें तो कोई बात नहीं, राइट। तो ये एक रिस्क ले रही है कर्नाटका सरकार। आज हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन के क्या क्राइटेरिया रहता है। इलेक्शन कमीशन ने आम आदमी पार्टी को नेशनल पार्टी का स्टेटस दे दिया है, क्योंकि नेशनल पार्टी को पंजाब में बहुमत मिला है, दिल्ली में भी बहुमत मिला है। तो जो क्राइटेरिया है उस क्राइटेरिया के ऊपर the hindu में आज ये आर्टिकल आया, तो इसको समझते हैं। देखो, Trinamool Congress, Communist Party of India, Nationalist Congress Party, इनकी नेशनल पार्टी स्टेटस चली जाएगी अब, ठीक है। तो अभी जैसे कि कुछ विधानसभा में भी कुछ रीजन्स में इलेक्शन होने जा रहा है, उससे पहले आम आदमी पार्टी को नेशनल पार्टी का स्टेटस मिलना ये आम आदमी पार्टी के लिए खुशी की बात है। इवन एज इनके लीडर मनीष सिसोदिया अभी तिहाड़ जेल में है ड्यू टू लिकर पॉलिसी जिसके ऊपर एलिगेशंस हैं। Now EC also revoke the recognition of some parties as state parties. ठीक है, तो स्टेट पार्टीज का दर्जा भी कुछ पार्टीज से छीन लिया गया है। तो हम ये समझ रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन कैसे इस क्राइटेरिया को कॉन्फर करता है। देखो, para six B of election symbols reservations you know and allotment order 1968 के तहत ये पार्टीज को सिंबल्स मिलते हैं। अब जिस पार्टी को सिंबल मिल जाता है नेशनली, नेशनल पार्टी का स्टेटस जिस पार्टी को मिल जाता है उस पार्टी का सिंबल नेशनली उसी पार्टी के लिए रिजर्व कर दिया जाता है। यानी कि आम आदमी पार्टी की जो ब्रूम स्टिक है, जो झाड़ू है, वो आम आदमी पार्टी के लिए पूरे देश में रिजर्व हो गया। और आम आदमी पार्टी को नेशनल चैनल पे, नेशनल टीवी चैनल पे एयरिंग राइट्स भी मिल जाएँगे, right. Common party symbol across the states, common party symbol across the states, free air time during elections on public broadcasters, public मतलब दूरदर्शन पे, ठीक है, और ऑल इंडिया रेडियो one one O six point four इन पे। Space for a party office in New Delhi, अब नई दिल्ली में आम आदमी पार्टी को स्पेस भी मिल जाएगी। तो क्राइटेरिया क्या है for a national party status? अगर किसी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा चाहिए तो party should secure at least six percent of the votes polled in the four or more states in Lok Sabha और असेंबली इलेक्शंस। कम से कम जो वोट्स पोल करे गए हैं उनका छः परसेंट या तो लोकसभा के इलेक्शंस में या फिर स्टेट असेंबली के इलेक्शंस में। आम आदमी पार्टी ने ये क्राइटेरिया फुलफिल किया है तो उनको ये क्राइटेरिया मिल गया। और इसके साथ साथ in addition <clears throat> in addition the party should have at least four members in the Lok Sabha. Party के फोर मेंबर्स लोकसभा में होने चाहिए। सेकंड, सीट्स इन लोकसभा, या तो ये क्राइटेरिया फुलफिल कर दो और ये वाला फुलफिल कर दो। It should have at least two percent of the total Lok Sabha seats. अब लोकसभा में 545 सीट्स हैं तो <clears throat> लगभग 11 या 12 सीट्स अगर मिल जाएँगी किसी पार्टी को तो ये क्राइटेरिया थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। लेकिन ये क्राइटेरिया अच्छा है कि चार राज्यों में कम से कम छः परसेंट वोट्स मिले हों लास्ट इलेक्शंस में, लास्ट असेंबली इलेक्शंस में, जब उन राज्यों में इलेक्शंस हुए थे, तो आम आदमी पार्टी ने ये क्राइटेरिया फुलफिल किया है, ठीक है। और या फिर ये पॉलिटिकल पार्टी जो है स्टेट पार्टी हो, recognised as a state party in at least four states. देखो तीन कंडीशंस हैं, या तो ये पूरी हो जाए या फिर ये वाली पूरी हो जाए दूसरी वाली, या फिर ये कि फोर स्टेट्स में, चार राज्यों में आपको स्टेट यू नो रिकॉग्नाइज्ड पार्टी का दर्जा मिल जाए। तो आम आदमी पार्टी ने ये वाला क्राइटेरिया पूरा किया है, फर्स्ट वाला, ठीक है।
और इनके लोकसभा में चार मेंबर्स भी हैं ही, राइट। तो ये चीज़ें हो जाती हैं। स्टेट रिकग्नाइज्ड पार्टी का यदि टैग चाहिए किसी पॉलिटिकल पार्टी को, तो स्टेट रिकग्नाइज्ड पार्टी के लिए party must get get at least six percent of the votes in that state, और साथ साथ दो सीटें जीतनी ज़रूरी हैं। अब क्योंकि पंजाब में 95 के अराउंड सीट्स हैं आम आदमी पार्टी की, पंजाब इलेक्शन जो अभी हुए थे एक साल होने पे आ रहा है उसको, मार्च में हुए थे, राइट, लास्ट ईयर। सो इसमें पार्टी को छः परसेंट वोट्स मिले और दो क्या नब्बे सीटें जीत ली वहाँ पे, और दिल्ली में भी, ठीक। और दिल्ली और पंजाब का इनके पास दर्जा हो गया ये वाला। One MP must in Lok Sabha, एक एमपी जीतना उस स्टेट से ज़रूरी है। एंड एटलीस्ट देखो एक तो छः परसेंट वोट्स हो गए लोकसभा के, ठीक है, और one MP in Lok Sabha. Assembly seats की जहाँ तक बात है, at least three percent of seats, three percent of the votes और three M L As in the assembly whichever is more. तो एक क्राइटेरिया ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, ये लक्ष्मीकांत में भी दे रखे हैं वैसे। Strength in the house, the party has at least one Lok Sabha member for every twenty five assembly members. ये मैं किसी और दिन पॉलिटी का एक लेक्चर लेके आऊँगा, इसमें आपको समझा दूंगा। अभी के लिए ये है कि जिनको ये फॉर्मूला क्राइटेरिया पता है और जो Prelims में जा रहे हैं इस साल, या आप लोगों को भी अगर पता है तो इसको एटलीस्ट एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। क्लियर? नाउ इसके अलावा symbols order of 1968 was amended in 2016 to give the parties one additional pass over. Pass over का मतलब ये है, इस अमेंडमेंट के तहत deemed to have been, as per this amendment, deemed to have been in force from 1st of January 2014, ये अमेंडमेंट को 2014 से फोर्स में लाया गया। इसके तहत अगर कोई नेशनल या स्टेट पार्टी अगर fails to fulfil the eligibility criteria in the next general election, ठीक है, मान लो मार्च 2014 में वो पार्टी ने अपना क्राइटेरिया फुलफिल नहीं किया था और असेंबली इलेक्शन में क्राइटेरिया फुलफिल नहीं किया था, जिस असेंबली इलेक्शन में उसको रिकग्निशन मिला उसके बाद एक और, ठीक है, it will continue to be recognised as a national party. यानी कि पास ओवर मत का मतलब ये है कि चलो एक मौका और दे देते हैं, ठीक है। पहले ये होता था कि एक इलेक्शन हुआ, एक इलेक्शन में स्टेट रिकग्नाइज्ड पार्टी या नेशनल रिकग्नाइज्ड पार्टी का स्टेटस मिला, अगले इलेक्शन में, सेकंड इलेक्शन में अगर आपने दोबारा से अपने आप को प्रूव नहीं किया तो आपका स्टेटस छिन जाएगा, ठीक है। लेकिन अब क्या किया गया, स्टेटस नहीं छिनेगा। अब तीसरे इलेक्शन में, पहले इलेक्शन में स्टेटस मिला, दूसरे इलेक्शन में एलिजिबिलिटी पूरी नहीं हुई स्टेटस को दोबारा से गहन पाने की, लेकिन फिर भी तीसरे इलेक्शन तक इलेक्शन कमीशन वेट करेगा, ठीक है। However, whether it will continue to be recognized after any subsequent election would again have to be determined by the eligibility criteria. Passover rule कब लाया गया? 2014 से लाया गया, 1 जनवरी से। यानी कि अगर किसी पार्टी को सदियों से, दशकों से, जैसे कांग्रेस है, कांग्रेस को अगर नेशनल पॉलिटिकल पार्टी का स्टेटस मिला हुआ है काफ़ी सालों से, you know since independence मान लो, जब से 1968 से ऑर्डर लाया गया था तभी से, अगर कांग्रेस का स्टेटस 2014 में ही चला जाना था, लेकिन उसको 2014 में ना जाके 2019 तक का मौका दिया जाएगा अगले जनरल इलेक्शन का, अगले लोकसभा इलेक्शन का। अब आम आदमी पार्टी को नेशनल स्टेटस मिल गया है as it was recognised as a state party in 4 states. कौन कौन सी स्टेट्स? दिल्ली, पंजाब, गोवा और गुजरात। तो यहाँ से आप ये समझ सकते हो कि क्यों छोटे राज्यों में, क्यों छोटी स्टेट्स में पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं चुनाव लड़ती हैं, क्योंकि छोटी स्टेट्स के जरिए उनको स्टेट पॉलिटिकल पार्टी का दर्जा मिलना आसान हो जाता है। Trinamool Congress which lost its national status had gained it in 2016 by virtue of the pass over amendment. ठीक है, तृणमूल का कांग्रेस का ये चला गया था नेशनल स्टेटस, है ना, क्योंकि तृणमूल कांग्रेस ने ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी थी, लेकिन फिर भी 2016 में इसको रिस्टोर कर दिया गया। नाउ ये पास ओवर रूल कितना अच्छा है कि डेमोक्रेटिक स्पेस को जो उभरती नई पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको एक और मौका देना कि चलो ठीक है, आपने एक बार अच्छा परफॉर्म किया, दो बार किया, तीसरी बार नहीं कर पाए, तो तीसरी बार आपका नेशनल या स्टेट पॉलिटिकल पार्टी का स्टेटस रद्द नहीं किया जाएगा, चौथा मौका आपको एक और दे दिया जाएगा, राइट, यानी कि एक और मौका दिया जाएगा। तो कमीशन ने वेस्ट बंगाल में भी, अ, जो है वेस्ट बंगाल का 3 स्टेट्स का जो दर्जा है उसको वेस्ट बंगाल की तृणमूल कांग्रेस को रिवोक नहीं किया था state party status in line with the amendment. तो इस आर्टिकल से हम बेसिकली 1 जनवरी 2014 की जो इलेक्शन ऑर्डर अमेंडमेंट है उसको हम समझ रहे हैं, राइट। ये लक्ष्मीकांत में नहीं दे रखा कि अमेंडमेंट ऑर्डर लाया गया था, सिंबल्स ऑर्डर ऑफ 1968 को अमेंड किया गया था 2016 में to give parties one additional pass over, जिसके चलते तृणमूल कांग्रेस को ये छोटी राज, राज जो, अ, यू नो क्षेत्रीय पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनको काफ़ी इससे फ़ायदा मिला, right. Now Aam Aadmi Party new national party है। Election Commission recognised Aam Aadmi Party as a national party while Trinamool Congress, NCP and CPI were stripped of Communist Party of India का भी ये दर्जा स्टेटस छिन गया है अब, राइट। सो ये चीज़ें हो रही हैं। <clears throat> Now coming to this part, uh, recognise political party क्या क्या प्रिविलेजेस उनको मिलती हैं, ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। रिजर्व पार्टी सिंबल मिल गया, फ्री ब्रॉडकास्ट टाइम मिल गया, consultation in the setting of election dates, political parties से कंसल्ट करता है इलेक्शन कमीशन अगर दंगे हो रहे हैं, चुनावी माहौल, लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं है, तो राजनीतिक दलों से भी एक सलाह मांगी जाती है। Giving inputs in select setting electoral rules, model code of conduct पे चर्चा जो होती है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में क्या रूल्स होने चाहिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ को इस पे कंसल्ट किया जाता है। और नेशनल कैपिटल में नई दिल्ली में एक ऑफिस मिलता है उस नेशनल पॉलिटिकल पार्टी को, क्योंकि वो इतने जनता की आवाज़ को जो है एक अंजाम तक लेके जा रही है, या एक वॉइस दे रही है काफ़ी लोगों को। पंजाब, दिल्ली, गोवा, गुजरात, अब तो गुजरात भी ऐड हो गया आम आदमी पार्टी के स्टेट कैटेगरी स्टेटस में। Candidates put up by registered but unrecognized political parties are allotted election symbols by returning officers. Registered, her political party का रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट के तहत रजिस्टर होना ज़रूरी है। So party cannot use a single poll symbol. जो पार्टी नॉन रिकॉग्नाइज्ड है, दो पार्टीज होती है। रिकॉग्नाइज मतलब जिनको इलेक्शन कमीशन ने नेशनल या स्टेट पॉलिटिकल पार्टी का स्टेटस दिया है। रजिस्टर्ड मतलब हर पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर होनी चाहिए, तभी जाके वो चुनाव लड़ सकती है। क्लियर? अब यहाँ पे जस्टिस के चंद्रू सर ने एक इंटरव्यू दिया है जिसमें तमिलनाडु में जो कस्टोडियल डेथ हुई है उसके बाद ये मामला थोड़ा तूल पकड़ रहा है तमिलनाडु में कि कैसे जुडिशियल कस्टडी में when an accused in the when an accused is in the custody of a magistrate and lodged in a prison, तो उसको जुडिशियल कस्टडी कहा जाता है। ठीक है, स्टेट वाइज डेथ्स का ये डेटा है जो आ, मैंने इंटरनेट पे सर्च किया और आपके across I am coming up with it. तो इसमें यूपी में सबसे ज़्यादा कस्टोडियल डेथ्स हो रही हैं, एमपी, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, बिहार, राइट। अब यहाँ पे तमिलनाडु न्यूज़ में है, तमिलनाडु में एक इसमें केस भी आ रहा है। There were 478 custodial deaths reported in Tamil Nadu between 2016-17 and 21-22. Writer का ये कहना है कि there needs to be some external monitoring. देखो बच्चों, पहले क्या होता था, नेशनल पार्टी का टैग तभी छिनेगा जब उसने लोकसभा इलेक्शंस या स्टेट की जो पॉलिटिकल पार्टीज जिसमें वो स्टेट पॉलिटिकल पार्टी रिकॉग्नाइज थी, अगर वो उस पर दोबारा खरी नहीं उतर पाती, दोबारा उस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करती वो पॉलिटिकल पार्टी, लोकसभा में उतनी सीटें नहीं हैं जितनी चाहिए, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस में उतना बहुमत या उतना मत, उतनी वोटिंग परसेंटेज सिक्स परसेंट की उन्हें नहीं मिली, तो उनका नेशनल पॉलिटिकल पार्टी स्टेटस छिन जाएगा। अगर four state legislative assembly elections में उनको जो है सिक्स परसेंट वोट्स नहीं मिले और टू कैंडिडेट्स अगर उन्होंने नहीं जीते तो उनका स्टेटस छिन जाएगा, राइट। नाउ अब यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि देखो पहले क्या होता था, कस्टोडियल डेथ्स को अवॉइड करने के लिए या प्रिजन्स के रखरखाव के लिए डीएम या डीसी इनका दौरा किया करते थे, ठीक। अब डीएम हो गया बिजी, तो इसलिए डीएम और हस्तक्षेप भी नहीं करना चाहता डीएम, क्योंकि एसएसपी सिस्टम की जगह अब कमिश्नरेट सिस्टम आता जा रहा है। एसीपी सिस्टम पहले होता था, एसएसपी होते थे तो डीएम का एसएसपी के ऊपर ज़्यादा चेक रहता था पुलिस की यू नो कामकाज पे। अब human rights commission is also a dead tiger, है ना, टूथलेस टाइगर जिसे बोलते हैं हम, डेड तो नहीं। स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन की हालत और भी ख़राब है क्योंकि स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन के जो चेयरपर्सन वगैरह लाए जाते हैं वो पॉलिटिकल ओरिएंटेशन रखते हैं, तो इसलिए प्रिजन्स के ऊपर जो एक्सटर्नल मॉनिटरिंग नहीं है उस वजह से दिक्कत हो रही है कि पुलिस के कस्टडी में होने के बाद पर्सन के साथ बदसलूकी या उसे इतना हीनस टॉर्चर दिया जाता है कि उनकी डेथ ही हो जाए।
राइट। तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने 1986 की DK Basu versus West Bengal guidelines issue करी थी, 11 गाइडलाइंस। आर्टिकल 22 इस मैटर में इन्वॉल्व हो रहा है, इंक्लूड हो रहा है। आर्टिकल 22 में क्या कहा गया है कि अरेस्ट एंड डिटेंशन से रिलेटेड जो प्रोविजंस दिए गए हैं, ठीक है। एनएचआरसी ने ये कहा था कस्टोडियल डेथ्स 11,419 हो चुकी हैं, ठीक है, 2016-17 से 2021-22। तो डिसिप्लिनरी एक्शन सिर्फ 21 केसों में लिया गया और मॉनिटरी कॉम्पनसेशन उनको ग्यारह सौ चौरासी केसों में दिया गया, तो ये बहुत कम है। तो इसके लिए कुछ, अ, जैसे कनाडा या एडवांस्ड कंट्रीज़ जैसे सिस्टम है कि कस्टोडी, कस्टडी में अगर किसी के साथ टॉर्चर भी होता है तो United Nations Convention against Torture उन कंट्रीज़ ने रेटिफाई कर रखा है। हमारे यहाँ United Nations Convention against Torture India ने सिर्फ इसको साइन किया है। सो इंडिया अगर इसको साइन की बजाय रेटिफाई कर देगा तो ये सिचुएशन थोड़ी इम्प्रूव हो सकती है कि कस्टोडियल डेथ्स हमारे यहाँ कम हो जाएं, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसके लिए साइंटिफिक मेथड्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो बाकी की कंट्रीज़ में अवेलेबल हैं, वेस्टर्न कंट्रीज़ में, वो हमारे यहाँ नहीं हैं। इसीलिए ऑफिसर्स के ऊपर पेनल्टी लगाने की बात हो रही है कि जिन ऑफिसर्स, जिन, अ, प्रिजन के जो इंचार्ज हैं, जेल सुपरिंटेंडेंट हैं, उनके ऊपर एक शिकंजा कसा जाए कि भाई अगर आपकी, अ, सुपरविजन में होने के बाद अगर ऐसा हो रहा है तो ये जो है पुलिस के, पुलिस के ऊपर सख्त कार्रवाई जुडिशियल मैजिस्ट्रेट को करनी चाहिए। तो accused is sufficiently warned by the police, ठीक है। Data shows that in India there were no convictions in custodial deaths cases. Custodial death की वजह से किसी को भी सज़ा नहीं मिली इंडिया में। अमेरिका में wrongful procedure leads to mistrial, mistrial बोल सकते हैं इसको, ठीक है। बट इन इंडिया मिसट्रायल का मतलब ये है, माफ़ कीजिएगा, मिसट्रायल का मतलब ये है कि उस पर्सन की ट्रायल में कुछ मिस हो गया या उसको मिसट्रीटमेंट दिया गया या कुछ ऐसा, तो ये चीज़ हो रही है। But in India when the police do something illegal it does not vitiate the outcome of the trial. Even if they illegally enter your house and find con- find contraband, they can charge sheet it. So when an illegality takes place, all that you may get is bail or compensation. Clear? So ये सारा कुछ है। Now, uh, beyond that we do not have any mechanism. यानी कि ऑफिसर्स जो ऐसे केसेस में, uh, किसी के घर में घुस गए या कुछ ऐसा, uh, उनको कुछ गलत चीज़ मिली, तब भी वो चार्जशीट कर सकते हैं। लेकिन अगर इलीगली पुलिस ने कुछ ऐसा किया है तो आपको सिर्फ बेल मिल जाएगी या कॉम्पेंसेशन मिल जाएगा, उसके बियॉन्ड पुलिस ऑफिसर को कोई सज़ा नहीं है ऐसे केस में। अब देखो, पुलिस के ऊपर भी अगर ज़्यादा हम शिकंजा कस देंगे तो पुलिस अपना काम ढंग से नहीं कर पाएगी, राइट। तो जब शेड्यूल्ड कास्ट और आदिवासीज का मैटर आता है, कस्टोडियल टॉर्चर, इवन रेप तक भी एक आम बात हो जाती है। मच हायर इंस्टेंसेस देखे जाते हैं क्योंकि इन एससीज और आदिवासीज को या तो अपने राइट्स के बारे में नॉलेज नहीं है या फिर ये उस आवाज़, बुलंद आवाज़ में नहीं बोल पाते क्योंकि आज भी ये लोग दबे हुए हैं, राइट। इस वजह से डी नोटिफाइड ट्राइब्स के केस में भी ऐसा होता है, जो कस्टोडियल टॉर्चर है वो बहुत ज़्यादा है। तो राइटर का यहाँ पे ये कहना है कि पुलिस को जो है, पुलिस के ऊपर कुछ ना कुछ एक्सटर्नल मैकेनिज्म ऑफ चेक होना चाहिए इस सिलसिले को थोड़ा सा रेक्टिफाई करने के लिए सिचुएशन को, कि कस्टोडियल डेथ्स इस तादाद में, इस तादाद में ना हो हमारे यहाँ। तो इसके लिए आप डेटा वगैरह थोड़ा नोट कर सकते हो और एक्सटर्नल मैकेनिज्म का सिर्फ एक पॉइंटर इसमें से निकल के आएगा। Now marker of democracy made in Mysuru, जो हमारी फिंगर पे बैलेट एक्सरसाइज करने के बाद, वोट कास्ट करने के बाद जो इंक लगाई जाती है वो मैसूरू में बनती है, ठीक। कौन सी कंपनी में? Mysore paints and varnish limited. तो ये एक वहाँ के महाराजा थे, बाय महाराजा कृष्ण राजा वदियर फोर, इन्होंने इसको सेट, सेट किया था मैसूर पेंट्स को। तो आज भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का लॉ मिनिस्ट्री के through in national physical laboratory of India and national research development का तीन कंपनीज ने अग्रीमेंट साइन कर रखा है मैसूर पेंट्स के साथ। तो जो इंक ली जाती है वो इन्हीं से ली जाती है, राइट। इंडेलिबल, इंडेलाइबल इंक यानी कि ना मिटने वाली ink remains bright for about ten days after which it starts fading. तो ये जो है बोगस वोटिंग को, मोर, मोर देन वंस वोटिंग को अवॉइड करने के लिए ये इंक ली जाती है। वॉयलेट कलर इंक आज भी मैसूर से आती है। तो ये एक कॉमन लिंक बनता है। छोटी सी एक न्यूज़ क्लिपिंग थी, इंटरेस्टिंग थी, ऐसे वगैरह के लिए इसको आप यूज़ कर सकते हो, है ना। Now prime minister Modi recalls ancient Tamil inscription on the democratic politics. तो, तो एंशिएंट तमिल इंस्क्रिप्शन के बारे में ये बात हो रही है, आर्ट एंड कल्चर को लेके ये आर्टिकल है, इसको आप खुद से पढ़ोगे, ये पीडीएफ में दिया हुआ है गाइज, ठीक है। इसको क्या ही पढ़ाएंगे, एनालिसिस वाली न्यूज़ मैं डील करूंगा। डॉक्टर अंबेडकर सर का आज क्योंकि बर्थडे है तो one twenty fifth statue of doctor B R Ambedkar has been unveiled, uncovered in Hyderabad. तो हैदराबाद में ये स्टैचू बनाया गया है हमारे कॉन्स्टिट्-, फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का, doctor B R Ambedkar sir का, राइट। तो ये चीज़ है, इसको थोड़ा सा पढ़ लोगे और इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं। Goods exports grew six percent, imports sixteen point five percent. तो क्या रीजंस हैं इनको देख लेते हैं। मंथली एक्सपोर्ट्स जो हैं फोर्थ टाइम कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है। पिछले छः महीने से अगर हम देखें, यानी कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च में छः महीनों में चौथी दफ़ा कंसेक्यूटिव ऐसा हो रहा है कि जनवरी, फरवरी, मार्च, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च में फोर्थ मंथ है मार्च, जिसमें कि एक्सपोर्ट्स हालांकि बढ़ रहे हैं लेकिन इनकी जो अमाउंट है ना बढ़ने की वो कम हो रही है।
ठीक, with a 13.9% drop amid faltering global demand. क्या रीज़न है गिरने का? ग्लोबल डिमांड, डिमांड फॉल्टर हो रही है, ग्लो-, ग्लोबल डिमांड में गिरावट देखने को मिल रही है। इस वजह से गुड्स ट्रेड डेफिसिट जो है इंडिया का 2022-2023 जो ईयर 31 मार्च को क्लोज हुआ है, ट्रेड डेफिसिट हमारा बढ़ के ऑलमोस्ट 40% बढ़ गया है प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में। ये जो चीज़ें हैं ना बच्चों, ये प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में देखी जाती हैं, ठीक है। तो गुड्स ट्रेड डेफिसिट पिछले साल के मुकाबले इस साल 40% गिरा है। यहाँ पे देखोगे कि 40% टू ओवर 266 बिलियन डॉलर, जबकि, अ, 266 बिलियन, जबकि पिछले साल ये 190 बिलियन डॉलर था। यानी कि हम जब गुड्स का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करते हैं तो हम अम-, अकाउंट बनाते हैं। पिछले साल हमारी जो एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स में कमी थी, डेफिसिट था, ये कितना था? 190 डॉलर, ठीक। इस बार ये 266 डॉलर बढ़ गया है, बढ़ के 266 डॉलर हो गया है। तो ये total trade deficit for the year at 122 billion dollars is 46% higher than the 83 billion dollar gap in 22। यानी कि हम आयात एक्सपोर्ट कम, इंपोर्ट कम नहीं कर पा रहे हैं, अपने एक्सपोर्ट हमारे कम हैं, इंपोर्ट्स हमारे ज़्यादा हैं। इसके पीछे रीजंस क्या हैं? क्रूड ऑयल में प्राइस की बढ़ोतरी जो हो रही है रशिया यूक्रेन वॉर के चलते, राइट, और भी हम सेल कम कर पा-, कर पा रहे हैं, ठीक है। The other three of India's top 5 export items registered in significant growth. Export हम क्या-क्या करते हैं? Rice, chemicals, drugs and pharmaceuticals. तो इनमें मार्जिनल इंक्रीज देखने को मिली है, ये भी एक बड़ा कारण है, कारण है। पेट्रोलियम एक्सपोर्ट्स, यानी कि हम raw petroleum, crude oil import करते हैं और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, पेट्रोल डीजल को अपनी नेबरिंग कंट्रीज को एक्सपोर्ट करते हैं, बांग्लादेश, श्रीलंका, इनको। तो यहाँ पे इंजीनियरिंग गुड्स एटसेट्रा, इंडिया का जो मेन स्टे है गुड्स एक्सपोर्ट का, इंजीनियरिंग गुड्स, वो भी कम होते हुए नजर आ रहा है। तो इन चीज़ों को आप नोट कर लोगे। Non oil exports contracted 0.5% and if electronic exports were excluded too, goods shipment were 2.8% lower. अगर हम इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट्स के असर को निकाल भी दें तो भी गुड्स एक्सपोर्ट्स कम हो रहे हैं हमारी कंट्री से। तो सरकार को इसके लिए कुछ करना होगा। हालाँकि सरकार ने अभी तक क्या-क्या स्टेप्स लिए हैं? प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, ताकि प्रोड्यूसर्स को एक्सपोर्ट करने पे इंसेंटिव्स दिए जाएँ, मोटिवेट किया जाए उनको एक ल्योरमेंट, एल्योरमेंट देके, राइट। डब्बा ट्रेडिंग क्या होती है? देखो, डब्बा ट्रेडिंग इज बॉक्स ट्रेडिंग, इसको रिफाइंड लैंग्वेज में अगर बोलें तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने नोटिस इशू करे हैं डब्बा ट्रेडिंग ना करने के लिए इन्वेस्टर्स को फॉरवार्न करते हुए। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो इनफॉर्मल ट्रेडिंग होती है ना, एक तो ट्रेडिंग होती है एक कंप्यूटर से आपने ऑर्डर प्लेस किया, दूसरे कंप्यूटर वाले व्यक्ति ने आपको शेयर्स बेचे, आपने उससे शेयर्स को परचेज किया, सेल परचेज।
ठीक, सेल और परचेज कुछ इस तरह से हो रही है। अब यहाँ पे दिक्कत ये है कि जो सेल और परचेज अगर इस फॉर्मल मार्केट में इंस्टीट्यूशनलाइज्ड मैकेनिज्म से ना होके बाहर ही होती है दो व्यक्तियों के बीच में इंडिविजुअली, ठीक, उसमें इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पता नहीं लगता कितने शेयर बेचे जा रहे हैं और ख़रीदे जा रहे हैं। और ये पुराना ज़माने में ऐसे ही ट्रेडिंग हुआ करती थी, शेयर्स का कोई रिकॉर्ड नहीं होता इसमें। तो इसलिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने ये वार्निंग दी है कि अगर ऐसा करोगे तो इसके लिए एक सज़ा भी हो सकती है, ठीक है। और इसमें सरकार को नुकसान क्या होता है कि सरकार को जो you know पैसा मिलना है इनकम टैक्स के वे में, सिक्योरिटीज़ ट्रांजैक्शन टैक्स के वे में, तो वो भी मिलना बंद हो जाएगा, टैक्स मिलना बंद हो जाता है और प्रॉपर रिकॉर्ड ऑफ इनकम और गेन नहीं होता। इसलिए लोग डब्बा ट्रेडिंग करते हैं। जो बड़े-बड़े व्यापारी हैं वो विश्वास के चलते एक कॉमन जगह पे मिलते हैं और आपस में डीलिंग कर लेते हैं, मैं तुझे इतना शेयर बेचूंगा, इतना शेयर दूंगा, on the basis of the prevailing price in the formal market. यानी कि वो ये बोलते हैं कि इनफॉर्मल मार्केट में डीलिंग करेंगे लेकिन फॉर्मल मार्केट के प्राइसिंग के ज़रिए, ठीक है। और कभी-कभी इसको बड़े पैमाने पे करने के लिए, क्योंकि हर कोई आपस में मिल नहीं सकता, तो अनरिकॉग्नाइज्ड सॉफ्टवेयर टर्मिनल्स इसके लिए बनाए गए हैं। एक तो सॉफ्टवेयर टर्मिनल है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का, जो प्राइजेस को हर किसी फॉर्मल ट्रेडिंग करने वाले के सिस्टम पे दर्शाता है। लेकिन इन्होंने अपने ही इन अनरिकॉग्नाइज्ड सॉफ्टवेयर्स बना रखे हैं जिस पे ट्रेडिंग का प्राइस इनका अपना अलग चलता है, राइट। या प्राइस एनएसई का ही होगा लेकिन एनएसई को उन डीलिंग के बारे में पता नहीं लगेगा, जिस वजह से करेक्ट प्राइस डिस्कवरी भी नहीं दिखती और इन पे चालान वगैरह फॉर्मल रिसीट्स के ज़रिए कच्चे में काम होता है इनका, ठीक। काला धन इसमें इन्वेस्ट होता है और काला धन और जनरेट भी होता है रिटर्न्स के ज़रिए। तो ये चीज़ को रोकने के लिए, अ, जो है एनएसई ने कहा है कि डब्बा ट्रेडिंग मत करें, इससे एक्सचेकर को गवर्नमेंट, अ, रेवेन्यू में लॉस होता है, ठीक है। और ब्लैक मनी बढ़ेगी, ये भी मैंने आपको बता दिया। डब्बा ट्रेडिंग क्या होता है, जब ये लोग आपस में मिल के ट्रेडिंग कर रहे हैं, बॉक्स ट्रेडिंग उसे बोला जाता है, ठीक है। डब्बा trading is recognised as an offence, ये अगर Prelims में क्वेश्चन आए तो yes, securities contracts regulation act, ठीक है। तो यहाँ पे दिक्कत क्या है, देखो इतने बड़ा अभी हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद खुलासा हुआ कि कंपनी, एक ही कंपनी में पब्लिक प्रोविडेंट फंड का पैसा लगा हुआ है, और ये जो सेबी है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, ये अप्पा चप्पा डब्बा खेल रहे हैं। मतलब समझ रहे हो मेरी बात का, यानी कि इतनी बड़ी मछली जो पकड़ी गई है उसको ना फोकस करके इतनी बड़ी जो बात का खुलासा हुआ है हिंडनबर्ग रिपोर्ट का, उसे हिडनबर्ग रिपोर्ट बना दिया है, ठीक। उसके ऊपर कार्रवाई करो ना। अब तुम ये अप्पा चप्पा डब्बा खेलने लगोगे, छोटी चीज़ों को पकड़ने लगोगे, उसकी जगह बड़ी चीज़ों को पकड़ो। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को वहाँ भेजो, सेबी की वहाँ इंक्वायरी होनी चाहिए कि भाई अदानी कंपनी में इतने ज़्यादा पैसा कैसे लग गया, किसके दामाद हैं अदानी, राइट। वो चीज़ों पे भी तो फोकस होना चाहिए। While we are catching the small fish, the big fish escapes.
तो ये चीज़ों में दिक्कत है, ठीक है। और जो इसमें सज़ा वगैरह हो सकती है, ये भी हालांकि मामला संगीन है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये गलत नहीं है, ठीक। तो ये भी मामला सही है, इसको भी लेना चाहिए, लेकिन प्रोपोर्शनैलिटी कहीं होनी चाहिए। तो ये चीज़ है। E invoice seven day limit set for select firms. देखो ई इनवॉइस क्या होता है कि इनवॉइसेस रेज होते हैं बड़े बड़े, ठीक है, बिल्स वगैरह, तो उसमें काफ़ी टाइम लगता है जीएसटी पोर्टल पे, सरकार के पोर्टल पे अपलोड होने में। लेकिन जिन फर्म्स की सेल सौ करोड़ से ऊपर है, वो पता है क्या करते हैं, बिल इशू करते हैं सिर्फ इस चीज़ के लिए कि बिल जब माल जो है गाड़ी लेके पहुंच जाएगी उसके बाद बिल को फाड़ दिया जाएगा, यानी कि सेल हुई, लेकिन अगर नहीं पकड़े गए तो सेल हुई ही नहीं। इस गोडाउन से माल चला, बिल इशू किया गया, अगर रास्ते में कोई जी जीएसटी इंस्पेक्टर पकड़ेगा तो दिखा देंगे कि हाँ बिल है, और उस सेल को दूसरा वाला गोडाउन जो बायर सेलर है उसने भी दिखा दिया और बायर ने भी दिखा दिया। लेकिन अगर ये गुड्स ठीक ठाक पहुंच गई और किसी ने इंस्पेक्ट नहीं किया तो सेल हुई ही नहीं, मतलब समझ रहे हो, यानी कि सेल को दिखाया ही नहीं जाएगा। इससे क्या हो रहा है, ब्लैक ट्रेडिंग हो रही है, यानी कि इनफॉर्मल मार्केट में ट्रेडिंग हो रही है। अब गवर्नमेंट ने ये कहा है कि सौ करोड़ रुपए से ऊपर जिन फर्म्स की टर्नओवर है, सेल है, यानी कि उनको ई इनवॉइस आईआरपी पोर्टल पे टैक्स पेयर्स के लिए अग्रीगेट एनुअल टर्नओवर जिनकी ग्रेटर है सौ करोड़ की, उनको सात दिन के अंदर अंदर अपना बिल अपलोड करना होगा। हालांकि इसके लिए ई वे बिल्स वगैरह हैं पहले भी, लेकिन फिर भी ये धांधली हो रही है। Currently businesses upload such invoices on IRP on the current date irrespective of the date of issue of such invoice, ठीक है। लेकिन अब गवर्नमेंट ने ये कहा है, जीएसटी नेटवर्क ने, that government has decided to impose a time limit on reporting old invoices on the e invoice IRP portal for tax payers for you know having a turnover of hundred crore. To ensure timely compliance, taxpayers in this uh, you know category will not be allowed to report invoices older than seven days on the date of reporting. ठीक है, this restriction will apply to invoice and there will be no time restriction on reporting debit और क्रेडिट नोट्स। हालांकि डेबिट और क्रेडिट नोट्स, पैसे का आवाजाही, पैसे का डेबिट होना और क्रेडिट होना, उस पर कोई रोक नहीं लगाई गई। ठीक है, अब आते हैं एडिटोरियल्स पे। इस एडिटोरियल को हम डील करेंगे। राइटर ये कह रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, चैटबॉट और इसके चलते काफ़ी ज़्यादा चीज़ें न्यूज़ में न्यूज़ में आ रही हैं। तो सबसे पहले यूक्रेन वाला आर्टिकल देखते हैं। यूक्रेन के डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर इंडिया आ रहे हैं, ठीक है, the first such by a senior government official from Ukraine. Russia Ukraine के वॉर के बाद इंडिया ने, आप सभी जानते हो कि एक चुप्पी साधे हुई है, यूक्रेन रशिया वॉर को कंडेम किया है, लेकिन रशिया पे निशाना नहीं साधा इंडिया ने। India did not hold Russia as the As the perpetrator of the war, as the you know as the sole country responsible for the war. अब फॉरेन मिनिस्टर ने, इन्हीं फॉरेन मिनिस्टर ने इंडिया के ऊपर अटैक किया था कि इंडिया जो ऑयल परचेज कर रहा है रशिया से, वो रशिया को ब्लड मतलब खून बहाने के लिए पैसा दे रहा है, यूक्रेनियन ब्लड उसमें इन्वॉल्व है, ये कहा था फॉरेन मिनिस्टर ने इंडिया पे दबाव डालने के लिए कि इंडिया यूनाइटेड नेशंस में बाकी वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरह, ट्रांस अटलांटिक कंट्रीज़ की तरह रशिया को कंडेम करे, लेकिन इंडिया ने ऐसा नहीं किया। ठीक है, the war has left India in a difficult position. Russia is a historical partner which India has deep defence ties with, and there is no easy immediate alternative here, and Russia's aggression is a naked violation of Ukraine sovereignty. लेकिन अब यहाँ पे ये कहा जा रहा है what India has done is to try and navigate this maze of geopolitics through real politic. India ने रिफ्यूज़ कर दिया कि हम रशिया को कंडेम नहीं करेंगे, ये कहा कि रशिया के साथ डिफेंस टाइज हम मेंटेन करके चलेंगे, चाहे तेल खरीदना हो, चाहे एस फोर हंड्रेड मिसाइल खरीदना हो। As well as expressed its uneasiness with the war and called for respecting territorial integrity of all the nations. But as the war drags on, this balancing act could be interpreted as inactiveness. India is on the chair, G twenty की चेयर पे है इंडिया और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की भी, ठीक है। और इंडिया के ऊपर दबाव तो रहेगा ही कि आप अगर जी ट्वेंटी के चेयर पर्सन हो, चेयर कंट्री हो, तो आपको और ज़्यादा काम करना पड़ेगा शांति व्यवस्था बहाल करने के लिए विश्व में, वर्ल्ड में, और ग्लोबल लीडरशिप पे अपनी दावेदारी पेश करने के लिए आपको ऐसे हर एफर्ट को लेना होगा इंडिया को to help end the war. लेकिन ऐसा इंडिया नहीं कर पा रहा, राइट। तो क्योंकि इंडिया और रशिया की जो फ्रेंडशिप है वो ऑल वेदर फ्रेंडशिप है। अब ये आर्टिकल ये कहता है कि चाइना एंड द कॉन्फ्लिक्ट जो है उसको सिर्फ, उसका सिर्फ यूरोप को ही नुकसान नहीं हुआ है, बल्कि पूरे विश्व में अभी जो हमारा एक्सपोर्ट डेटा हम देख रहे हैं या हमारी जो गिरती हुई ट्रेड देख रहे हैं, ट्रेड डेफिसिट हमारा बढ़ रहा है, ठीक है, सारी कंट्रीज़ जो ग्लोबल साउथ में उनको काफ़ी ज़्यादा इसमें नुकसान हुआ है, चाहे बांग्लादेश, श्रीलंका, श्रीलंका का भी जो करेंसी डेफिसिट, ये जो डिफ़ॉल्ट हो रहा है या श्रीलंकन इकोनॉमी फेल हो रही है, चाहे पाकिस्तान इकोनॉमी फेल हो रही है, उसका भी रशियन और यूक्रेनियन वॉर से कुछ ना कुछ लेना देना है। और चाइना और ब्राज़ील इस बात को बखूबी समझते हैं, अर्जेंसी को समझते हैं, and they have hinted at playing a bigger role in brokering peace. और इंडिया के लिए रशिया के साथ इंडिया के संबंध अच्छे हैं, और यूक्रेनियन फॉरेन मिनिस्टर का इंडिया में आके इंडिया को रिक्वेस्ट करना कि आप प्लीज़ इस वॉर को रुकवाइए, ये इंडिया को एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि जैसे चाइना और ब्राज़ील एक ग्रेटर रोल प्ले करना चाह रहे हैं पीस स्ट्राइक करने में, इंडिया को भी बढ़ चढ़ के आगे आना चाहिए।
ठीक है, इंडिया का जो रुख है, जैसे ईरान और सऊदी अरेबिया में शांति व्यवस्था बहाल करने के लिए, पीस एंड स्टेबिलिटी रिस्टोर करने के लिए चाइना ने एक लीडरशिप दिखाई है, वैसे इंडिया को भी रशिया यूक्रेन वॉर को एंड करने के लिए जी ट्वेंटी का चेयर होने की हैसियत से, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का चेयर होने की हैसियत से इंडिया को एक रोल प्ले करना चाहिए। इससे इंडिया का जो कद है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में वो बड़ा होगा, right. India would stand big, क्योंकि चाइना जो है अपनी एजर्टिवनेस दिखा रहा है ऐसे डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करके। तो ऐसे टाइम पे जब ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन वगैरह में इंडिया की आलोचना हो रही है, अगर इंडिया इस वॉर को एंड करवा देता है by asking Moscow to bow down, by asking NATO to, you know, not to indulge in adventures like Finland में, फिनलैंड को शामिल कर लिया नेटो में, वो सब चीज़ों को अगर इंडिया रुकवा पाएगा तो इंडिया का कद बड़ा होगा। India's policy of conflict is rooted in its strategic neutrality. Neutrality India की ओन स्ट्रैटेजी को ध्यान में रखते हुए, इंडिया के अपने कंसर्न्स को ध्यान रखते हुए, ठीक है। राइटर लेकिन इंडिया को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, neutrality does not mean that it should, India should do nothing. Neutrality का मतलब ये नहीं कि हम हाथ पे हाथ धर के बैठे रहें, ठीक है। तो कॉन्फ्लिक्ट को रुकवाना भी न्यूट्रलिटी का हिस्सा हो सकता है, दोनों साइड्स पे इक्वल दबाव डालना ये भी एक न्यूट्रलिटी है, लेकिन चुपचाप बैठ जाना ये एक अलग तरह की न्यूट्रलिटी है। इंडिया के कद को, इंडिया के ग्लोबल स्टेचर को देखते हुए जब हर कंट्री इंडिया की तरफ देखती है एक मॉरल वॉइस रेज करने को लेके, तो ऐसी मॉरल वॉइस इंडिया को इस टाइम पे मच नीडेड है कि इंडिया रेज करे। इससे इंडिया का China, vis a vis China, vis a vis US, vis a vis European Union, सब तरह से देख लिया जाए तो इससे इंडिया का फ़ायदा ही है। चाहे हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी का भी हम देखें उसमें भी फ़ायदा है, राइट। ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पे ये तो हम नहीं डील करेंगे, दलित एजेंडा वाला जो आर्टिकल है, हम सीधा इस आर्टिकल पे आते हैं। कल का ये आर्टिकल है, देखो, corporate power and Indian inflation. यहाँ पे ये कहा जा रहा है जो बिग फाइव हैं, ठीक है, इंडिया की इन्फ्लेशन बढ़ रही है तो ये कहा जा रहा है जो बिग फाइव कंपनीज हैं कोर इन्फ्लेशन को बढ़ाने में उनका अहम योगदान है। बिग फाइव कौन है? टाटा, रिलायंस, अदानी, बिरला ग्रुप, ठीक है, भारती टेलीकॉम। तो राइटर ये कह रहे हैं कि attributing elevated core inflation in the consumer price as wholesale prices fall. अभी क्या हो रहा है ना, होलसेल प्राइसेस तो गिर रहे हैं। मैंने आपसे वादा किया था कि कल के इस एडिटोरियल को, इंपॉर्टेंट एडिटोरियल को हम डील करेंगे। होलसेल प्राइसेस के गिरने के बावजूद कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन में बढ़त दिखा रहा है। तो ये एक आयरनी है कि होलसेल लेवल पे, गोडाउन लेवल पे प्राइसेस गिर रहे हैं, लेकिन रिटेल लेवल पे प्राइसेस बढ़ रहे हैं। तो राइटर का ये कहना है कि जो लोग, जो क्रिटिक्स इन पांच बड़ी कंपनियों को जिम्मेदार ठहराते हैं, क्योंकि इनका एक एमिनेंट प्रेजेंस है, रिलायंस, जियो मार्ट, टाटा, नमक से लेकर सारी चीज़ों में, ठीक है, इनका ये कहना है कि बिग फाइव की वजह से ये हो रहा है, ठीक है, कि कॉरपोरेट जो हैं वो मुनाफाखोरी कर रहे हैं, पैसा ज़्यादा कमाने की कोशिश कर रहे हैं, ये पांच बड़े उद्योग ग्रुप्स।
industrial houses because of their pre eminent presence in the you know in the India's retail space. ठीक है, तो जैसे कि आप देखते हो बिरला का भी मोर स्टोर है, मोर स्टोर जानते हो ना, मोर से जहाँ चीज़ें आटा वगैरह ये सब grocery store type, multi brand store, ये इसको हम सुपर मार्केट स्टोर कहेंगे। तो अदानी भी उसमें प्रेजेंट है, सरसों के तेल में भी अदानी लिखा होता है फॉर्चून के ऊपर, unfortunately, right. Now it may be noted that their presence in the economy itself may not be so high. They account for 12% of non financial sector sales. This does not signal high pricing power. यानी कि राइटर ये कह रहे हैं इनके पास ज़्यादा प्राइसिंग पावर नहीं है, ठीक। तो अब इसके पीछे क्या रीजंस दिए हैं राइटर ने? राइटर ने ये कहा है कि देखो पहला कारण ये है डब्ल्यू पी को होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन को कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन से कंपेयर करना, चाहे हेडलाइन हो चाहे कोर हो, तो ये एक मिसमैच है, क्योंकि core you know core inflation जो है, कोर आइटम्स के जो प्राइजेज हैं उनमें ऐसी आइटम्स हैं जो होलसेल बास्केट में है ही नहीं, ठीक। होलसेल बास्केट में जो आइटम्स हैं ही नहीं, तो होलसेल प्राइस इंडेक्स को कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से कंपेयर करने में कोई तुक नहीं बनती, मिसमैच है। This is to accuse a mismatch, इसका मतलब ये है। फाइनली राइटर ये कहते हैं कि थियोरी में कॉरपोरेट्स इन्फ्लेशन को बढ़ा सकते हैं बाय इंक्रीजिंग देयर मार्जिन्स, ठीक है, if the concentration rises continuously. Concentration मतलब अगर इन पांच बड़ी कंपनीज का, टाटा और ये सब का प्रेजेंस बढ़ जाएगा, जैसे क्रोमा रिटेल वो भी टाटा का है, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स जैसे एसी वगैरह की इन्फ्लेशन कितनी होगी उसमें टाटा एक अहम रोल प्ले कर सकता है क्रोमा इलेक्ट्रॉनिक्स स्टोर्स के ज़रिए, ठीक है। राइटर ये कह रहे हैं कि हाँ ये बात ठीक है कि अगर इनकी कॉन्सेंट्रेशन 12% अभी है जो, अगर ये और बढ़ती है तो ये प्राइजेस को ड्राइव अप कर सकते हैं। ऐसा यूएस जैसी बड़ी इकोनॉमीज़ में भी देखा जाता है कि जहां उद्योगपति स्टार्टिंग से लेकर टीवी बनाने से लेकर टीवी बेचने तक लेकर पूरी चेन को कंट्रोल करते हैं। जैसे पहले छोटे छोटे स्टोर्स होते थे ना कि मोनू के पापा से टीवी ले आए हम, राइट। अब क्या है, सभी कंपनीज के ऑनर्स ये क्रोमा रिटेल स्टोर, जियो मार्ट, ठीक, अगर कोल्ड ड्रिंक लेने भी जाते थे, ठीक है। सो अगर आप अपने एंड पे वॉइस चेक करो, प्ले डेट, ठीक है, तो हमारे एंड से साउंड चेक है एकदम, अगर होता तो टीम अलर्ट कर देती, ठीक है। तो पॉइंट समझो, big five are most represented, तो यहाँ पे क्या है that we have not reach there yet. US वगैरह में क्या है कि पूरा सारा कंट्रोल ही इन्हीं का है। जैसे आप देखोगे एप्पल अपना फ़ोन सिर्फ एक डेजिग्नेटेड तीन चार प्लेयर्स के ज़रिए ही बेचता है, फॉर्चून ये यू नो जो भी एप्पल के स्टोर्स हैं, ऑथराइज्ड रिसेलर्स हैं, उनके ज़रिए ही बेचता है, प्राइस पे स्ट्रिक्ट कंट्रोल रखता है। वैसे ही मारुति के ऊपर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने पेनल्टी लगाई थी कि मारुति अपने डीलर्स को डिस्काउंट नहीं देने देती, राइट, मारुति कार प्रोडक्शन, ठीक। तो ये सारी चीज़ें वैसे ही नमक का दाम क्या होगा मोर स्टोर में टाटा तय करेंगे, जियो मार्ट में अंबानी तय करेंगे। तो ये सारे जो हैं प्राइजेस को अप करेंगे तो इनका मार्जिन बढ़ेगा। लेकिन फिर भी एज अ डेमोक्रेसी राइटर ये कहते हैं India should guard against the potential use of countervailing power by any company और any corporate pursuing a private interest, whether economic और सोशल। काउंटरवेलिंग पावर इंडिया के पास में क्या है? एसेंशियल कमोडिटीज मेंटेनेंस एक्ट। सरकार यदि चाहे इन बड़ी पूंजीपतियों को ये कह सकती है कि आप 10% से ज़्यादा मार्जिन, 5% से ज़्यादा मार्जिन किसी भी सौदे की चीज़ में, सौदे की चीज़ मतलब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स वाली आइटम्स, ब्रेड बटर आइटम्स में, टाटा सॉल्ट में, केचप में, मैगी के प्राइस आप इतने ज़्यादा मार्जिन पे नहीं बेचोगे, 15% 20% पे। इससे इन्फ्लेशन बढ़ती है और गरीब आदमी की कमर टूटती है। तो ये आर्टिकल एक इंसाइटफुल आर्टिकल है। देखो इसमें क्या बताया जा रहा है कि बड़ी कंपनीज जो हैं हमारे रिटेल स्पेस को कंट्रोल कर रही हैं। इतना ज़्यादा इनका दबदबा होता जा रहा है कि 12% हमारे सेक्टर का ये कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। अब अदानी ग्रुप को तो आप देख जानते ही हो, मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन ऑफ ऑयल, आटा भी आने लग गया अब तो अदानी का, ठीक, नानी याद दिला देंगे हमें। सो बिरला ग्रुप आप देखते हो फाइनेंस में भी है, आदित्य बिरला ग्रुप, ठीक। टाटा ग्रुप आप जानते हो, टाटा एसबीआई क्रेडिट कार्ड या Tata salt, Tata tractors, Croma retail, Voltas का जो एसी आता है वो भी टाटा का है। तो इतनी एमिनेंट प्रेजेंस है। और भारती टेलीकॉम, ये भी एयरटेल मनी एटसेट्रा, भारती एयरटेल जो कंपनी है ये भी एक अहम रोल प्ले करती है इस मार्केट में। क्लियर। नाउ एक और एडिटोरियल, क्या करंट रेगुलेटरी सिस्टम जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से डील करने के लिए पर्याप्त है? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में काफ़ी वाहवाही हो रही है, चैट जीपीटी एटसेट्रा, ठीक है। लेकिन these technologies have so far raised questions about privacy, monopolization and job losses. Monopolization जान रहे हो ना कि जैसे गुड्स बेचनी है तो वो जोमैटो ने खरीदा ब्लिंकिट, जोमैटो की मोनोपोली हो गई, चाहे खाना रेस्टोरेंट से मंगाना हो रेस्टोरेंट नहीं बेच पाएगा अगर जोमैटो नहीं चाहता, रेस्टोरेंट को दिखाया ही नहीं जाएगा, ठीक। वैसे ही ब्लिंकिट, अगर डेयरी मिल्क बेचनी है तो डेयरी मिल्क मिल्क बिकेगी कैडबरी की, अगर नेस्ले बेचनी है तो ब्लिंकिट पे दिखेगी ही नहीं। तो धीरे धीरे से मोनोपोलाइजेशन होती चली जा रही है। अमेजन भी ऐसा करने की कोशिश कर रहा था। Technological change improves aggregate productivity, productivity बढ़ती है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। Output of society as a whole goes up, ये भी अच्छी बात है। लेकिन एआई जैसे फेशियल रिकग्निशन में एयरपोर्ट्स पे यूज़ हो रही है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के द्वारा यूज़ हो रही है, तो there needs to be a greater level of critical thought, study and understanding of the social and economic impact of any new technology. अब जैसे चैट जीपीटी के बारे में राइटर ने लिखा है कि एक ग्लोरीफाइड बिग डेटाबेस इन्होंने बना लिया of everything that has been written on the internet, उसको एसिमिलेट करके। लेकिन एक फ्रेज यूज होता है, राइटर कह रहे हैं A G I, artificial general intelligence, which people are using to emphasize the uniqueness and capability of human mind, and it should not be mistaken for the genuine human capability to think, to invent, to have a consciousness and to wake up with the urge to do something. ठीक है, मिस्टेकन फॉर दी, अब जेन्युइन ह्यूमन कैपेबिलिटी क्या है? बोले कि चैट जीपीटी जो है वो कंटेंट राइटर्स, जैसे हम लोग भी कंटेंट राइटर्स हायर करते हैं, या जो बोलते हैं कि ओवरऑल इंडस्ट्री में जो कंटेंट राइटिंग की जॉब है वो अब खतरे में हो जाएंगी क्योंकि चैट जीपीटी आ गया। लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग ये गलती कर रहे हैं, राइटर कह रहे हैं कि genuine human, human capability to think, to do something, to assimilate differing view points, ठीक है, वो चैट जीपीटी जैसा कोई भी सॉफ्टवेयर नहीं कर सकता। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है टेक्नोलॉजी पॉलिसी के बारे में इंडिया में कि चेक्स एंड बैलेंसेस कौन रखेगा, ठीक है, what kind of a data should government have, have about us. Airport से ये पता लग गया फेशियल रिकग्निशन के ज़रिए कि हम जा कहाँ रहे हैं, ठीक, फिर हम उतरेंगे कहाँ, फिर हम वहाँ क्यों गए थे, ये हमारी उबर ओला ऐप से पता लग जाएगा कि हमारा लास्ट पॉइंट ऑफ डेस्टिनेशन क्या था। फिर हमने व्हाट्सएप से किसको कॉल किया, किससे मिले, उससे ये भी पता लग जाएगा कि हम गए क्यों थे। ये जो सर्विलांस पावर्स हैं सरकार के पास, ये बढ़ती चली जा रही हैं। क्या इसकी कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी है? राइटर ये कह रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए चारों दिशा का ये डेटा, चारों सेट्स ऑफ डेटा, कहाँ गए थे, किसके ज़रिए गए थे, किस लिए मिलने गए थे, किसको कॉल किया, ये सारा डेटा क्लब होता जा रहा है, लेकिन इसके लिए रेगुलेशन कहीं नहीं है। ठीक, we also need laws for the deployment of A I based systems. कहाँ कहाँ पे ए आई बेस्ड सिस्टम्स को, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सिस्टम्स को डिप्लॉय किया जा सकता है, उसके बारे में भी पता होना ज़रूरी है। ठीक, ओपन ए आई और माइक्रोसॉफ्ट कोलैबोरेट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ में on one line of attack. ठीक है, तो ओपन ए आई और माइक्रोसॉफ्ट, ओपन ए आई क्या है, जिन्होंने चैट जीपीटी बनाया है, माइक्रोसॉफ्ट इनके साथ क्लब कर रहा है। तो यानी कि कल को मैं जब डीएनए बनाऊंगा तो ओपन ए आई और माइक्रोसॉफ्ट बंडल होके मेरे को अपनी सर्विसेज देंगे पीपीटी बनाने में। ठीक है, we can also see Facebook, which is now called Meta, building in this space, and of course we have a giant and potentially the best in the game, Google.
तो क्या रिस्क असेसमेंट अप्रोच भारत सरकार रेगुलेटर्स लेके आएंगे? हमारे यहाँ अगर हम देखें तो एक अभी तक एक data protection law, data privacy law भी नहीं बनाया गया, ठीक है। तो इससे क्या होगा, a lot of police departments and a lot of state governments are using this technology and it comes with the error rates. कौन सी टेक्नोलॉजी? फेशियल रिकग्निशन, कि हाँ ये वही व्यक्ति है जो गन से अटैक करते हुए पाया गया था, सिर्फ इसलिए कि फेशियल रिकग्निशन सॉफ्टवेयर ने बोला कि ये दोनों चेहरे मिलते हैं। जो बच्चा स्कूल में पढ़ता है उस बच्चे का चेहरा गलती से अगर किसी अपराधी से मिलता है तो पुलिस उसे राउंड अप करने लग जाएगी। This may result in harassment, exclusion, so there needs to be a level of restraint. हमें ज़्यादा अटेंशन पे करनी होगी uh, to the conversations happening in Europe around AI and the risk assessment approach adopted by regulators in Europe and other foreign countries. उनसे हमें सीख लेने की ज़रूरत है। यह है इस आर्टिकल का मतलब, ठीक है। ये बात ठीक है कि हमें फोकस uh, रखना चाहिए प्रोडक्टिविटी पे, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है ना, it's good for the society when human beings produce more output, ये भी ठीक है। People who lose jobs will see job opportunities multiplying in other areas, ये भी ठीक है। लेकिन जो प्रिवेसी का खतरा है, रेगुलेशन का जो खतरा है, उससे नज़रें नहीं फेरी जा सकती, समझ रहे हो। तो रेगुलेशन जो है is in the catch up mode. तो ये सारी चीज़ें ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर तमिलनाडु का ही एडिटोरियल था, कल का ही एडिटोरियल था ये। आज कुछ इतने अच्छे एडिटोरियल नहीं है, आज का एडिटोरियल ये अच्छा था, इससे आपको एक पॉइंट मिल जाता है how to regulate the new upcoming technologies. Productivity is the game, but it cannot be the end game. It cannot be the only conclusion. We cannot only weigh the benefits and gloss over and turn a blind eye to the negatives of such recent developments, best de- better developments in technology, as they come with the price of compromise of privacy, right, and clubbing up of data. Data जो है हमारा सभी एक जगह कोलेट किया जा रहा है। फेसबुक ने मेटा बना लिया, मेटा का मतलब है मेटा फेसबुक पे आप जो कर रहे हो, व्हाट्सएप पे आप जो कर रहे हो, उन सभी डेटा को कंबाइन कर सकता है अब मेटा। इसलिए इन्होंने कंपनी चेंज करी थी कि फेसबुक और इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप अलग-अलग नहीं हैं, ये मेटा के पार्ट्स हैं। और मेटा अगर इन सारे डेटाज को, आपकी चैट्स को, आपकी फेसबुक की लोकेशन को, सबको मिला के अगर मेटा डेटा बनाता है तो वो एक ही कंपनी मानी जाएगी, अलग-अलग कंपनीज नहीं मानी जाएंगी। क्लियर? सो ये था हमारा आज का news and editorial analysis. Thank you guys, bye bye.